बिजनौर से बसपा सांसद मलूक नागर ने रालोद के टिकट को लेकर जो दावा किया है, उसने राजनीति में जबरदस्त गर्मी ला दी है। देश के प्रतिष्ठित अमर उजाला समाचार पत्र में खबर प्रकाशित हुई है, जिसमें मलूक नागर के हवाले से लिखा गया है कि बिजनौर से रालोद भाजपा गठबंधन उम्मीदवार मीरापुर विधायक chandan Chauhan के परिवार से हो सकता है। लेकिन मौजूदा राजनीतिक परिस्थितियों को देखते हुए मलूक नागर के बयान के बेहद गहरे सियासी मायने हैं। प्रकाशित खबर के मुताबिक बिजनौर के बसपा सांसद मलूक नागर ने कहा है कि वह रालोद में शामिल नहीं हो रहे हैं। उन्हें जानकारी मिली है कि बिजनौर लोकसभा सीट से भाजपा व रालोद गठबंधन के उम्मीदवार मीरापुर विधायक chandan Chauhan के परिवार से होंगे। मेरे लोकदल में शामिल होने की बात कही जा रही है, लेकिन यह गलत है। सार्वजनिक रूप से खंडन कर चुका हूं। खबर में यह भी लिखा है कि बिजनौर सांसद के बयान के बाद इस बात के कयास लगाए जा रहे हैं कि एनडीए बिजनौर सीट पर मीरापुर विधायक की पत्नी यशिका चौहान को उम्मीदवार बना सकता है। अब सवाल यह है कि मलूक नागर है कौन, जो रालोद भाजपा गठबंधन के टिकट को लेकर बयान जारी कर रहे हैं। न तो वह भाजपा में है और न ही राष्ट्रीय लोकदल में। अभी तक तो वह बसपा के ही सांसद हैं और बसपा में ही बने हुए हैं। तो फिर ये बात कहने की जरूरत आखिर क्यों आई? हालांकि खबर में ये तो जिक्र नहीं है कि ये बयान मलूक नागर ने खुद समाचार पत्र को भेजा है या उनसे समाचार पत्र के पत्रकारों ने सवाल किया। खैर, सवाल यही है कि मलूक नागर के इस बयान के पीछे आखिर कितनी गहरी सियासत है। राजनीतिक विश्लेषक अंकित मान कहते हैं कि उन्हें लगता है कि ये मलूक नागर का बयान कहीं न कहीं राज्यसभा चुनाव को जोड़ता है। राज्यसभा चुनाव में विधायकों की वोटिंग होनी है और chandan Chauhan को Akhilesh Yadav का बेहद ही खास माना जाता रहा है। chandan Chauhan Bijnor सीट से टिकट के दावेदार भी थे और हैं भी। चर्चा यही थी कि सपा रालोद गठबंधन में पत्नी या खुद के लिए वो टिकट की दावेदारी कर रहे हैं। राज्यसभा चुनाव में रालोद के विधायकों पर भी सबकी नजर है। हालांकि पूर्व में जयंत चौधरी अपने विधायकों के साथ बैठक कर चुके हैं और 25 फरवरी को मथुरा स्थित अपने आवास पर विधायक दल की बैठक जयंत चौधरी ने फिर से बुलाई है। 27 फरवरी को राज्यसभा चुनाव के लिए वोटिंग होनी है। बता दें कि मलूक नागर कई बार जयंत चौधरी की तारीफ कर चुके हैं और चौधरी अजीत सिंह की जयंती पर वह रालोद कार्यालय दिल्ली भी गए थे। तभी से चर्चा और जोर पकड़ गई थी कि जयंत मलूक नागर को बिजनौर से उम्मीदवार बना सकते हैं। लेकिन मलूक नागर ने राजनीतिक हलचल को तेज कर दिया है और इस बयान पर रालोद की चुप्पी के भी गहरे मायने हैं।